अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? होपफुली सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। Welcome back to my channel. यहाँ पे ना सहरी का टाइम है और सहरी तो ना मोस्टली एक जैसी ही होती है। हस्बैंड ने ना आज राइस खाए हैं, कह रहे मेरा तो ना राइस खाने को दिल कर रहा है। सहरी में उन्होंने खा लिया और पहले ही खा के फारिग हो गए। मैं अकेली ही थी और कल वाला ना मसाला पड़ा हुआ था जो मैंने मसाला पराठा बनाए थे, आपके साथ रेसिपी शेयर की थी लास्ट वीलॉग में। तो बस उसके साथ मैंने एक एग फ्राई कर लिया, थोड़ा सा योगर्ट है और एक खजूर है और मेरी ये सिंपल सी सहरी जो है ना वो रेडी हो गई है। एक एग जो है वो मैंने रोहान के लिए फ्राई करके रख लिया था और साथ में ना सहरी करने के बाद मैं उसके लिए पराठा बना लूँगी। तो बस उसके बाद फिर नमाज़ पढ़ी कुरान पाक और सो गए हम लोग। और जब दोबारा से फिर उठे हैं तो आज ना बहुत ज़्यादा काम थे करने वाले, क्योंकि आज हमारे घर है iftar की dawat। तो you know कि iftar की dawat जो होती है ना, एक फ़िक्स टाइम तक आपको एक लिमिटेड टाइम होता है कि उस टाइम तक आपने हर चीज़ प्रिपेयर करनी होती है। तो बस इस टास्क को ना एज ए चैलेंज लिया मैंने और मैंने कहा आज ना बस बिल्कुल भी रेस्ट नहीं करनी, फ़ौरन फ़ौरन सारे काम शुरू कर लेने हैं। ये ना रात को मैंने जग और गिलास मंगवाए हैं हस्बैंड से। एंड टाइम पे मुझे याद आया कि हमारे घर तो छः गिलास एक जैसे है ही नहीं। तो क्या होता है कि ना यहाँ सब लोग मोस्टली घरों में ना डिस्पोजेबल यूज़ कर लेते हैं जब गेस्ट आते हैं, बस यूज़ करो और फेंक दो। और इवन के हम फ्रेंड्स वगैरह भी जब पार्टी शार्टी करते हैं ना तो चाय के लिए भी और पानी पीने के लिए भी ना डिस्पोजेबल यूज़ कर लेते हैं। तो ये वाले गेस्ट जो आ रहे थे ना उनमें से कुछ पाकिस्तान से आए हुए थे, तो मैंने कहा ऐसे अच्छा नहीं लगता ना, चलो मैं ना मंगवा ही लेती हूँ। और वैसे भी यहाँ ना तीन तीन का सेट ही मिल रहा होता है। ये देखिए मैंने अभी तीन तीन वाले अलग अलग से निकाले, तीन का सेट ही मिलता है। तो हम भी ऐसे ही शीशे के जब लाते हैं ना, कभी दो ले आते हैं, कभी तीन वाला सेट ले लेते हैं। तो बस कभी ज़रूरत ही नहीं महसूस हुई, तो बस फिर रात को मैंने मंगवाए हैं। गोश्त वगैरह भी रात को ही लेके आए हैं हस्बैंड, तो उसको फिर वॉश करके तो मैंने कहा ये ना सालन बनाने का काम सबसे पहले अलग करती हूँ ताकि ना सालन को भून के रख लूँगी, तो शाम में फिर उसको ना कर लूँगी दोबारा से गर्म। कामों को मैंने दो तीन हिस्सों में डिवाइड किया हुआ था कि ज़ोहर की नमाज़ तक मैंने ये वाले दो तीन काम ख़त्म करने ही करने हैं, चाहे जल्दी जल्दी स्पीड से करूँ या बैठ के तसल्ली से करूँ। और ये दो तीन काम जो है ये मैंने ज़ोहर की नमाज़ के बाद करने हैं और कौन से असर के बाद करने हैं, इस तरह से ना डिवाइड करके तो उसको ना मैं फिर अपना कर रही थी, काम ख़त्म कर रही थी जल्दी जल्दी। गोश्त मैंने धो के कुकर में डाल दिया और बस प्याज और नमक, मिर्च, मसाला और यहाँ पे सब्ज़ मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा गरम मसाला साबित वाला डाला है मैंने, सिनेमन स्टिक डाली है और बड़ी इलायची डाली है। तो इसको ना लेवल पानी का करके ना गोश्त के हिसाब से तो बस करूँगी। गोश्त का पता भी नहीं होता यहाँ पे कि कभी कभी तो जल्दी गल जाता है और कभी तो आधा आधा घंटा कुकर चलता है तो फिर गलता है। तो ये भी मैंने दो बार ऐसे खोल के देखा तो बाद में फिर ना सही से गला, गल गया था। तो बस थोड़ा डाउटफुल में थी कि पता नहीं जो गेस्ट आ रहे हैं वो ज़्यादा स्पाइसी खाना खाते हैं या नॉर्मल सा खाते हैं। फिर भी मैंने कहा चलो अल्लाह का नाम लेके <laughs> करते हैं, let's see के क्या बनता है। ये वाले बर्तन जो होते हैं ना, जो ऐसे दावतों वगैरह में यूज़ होते हैं, तो वो ना ऐसे मैंने पीछे करके रखे होते हैं। ला, मैंने ना स्टार्टिंग के वीलॉग में एक दफ़ा शेयर किया था, मेरे ना कैबिनेट एक दफ़ा नीचे गिर गई थी। तो जब से वो बिल्डिंग वालों ने लगवा के दी ना, उन्होंने कहा कि आप इस तरह के मार्बल के हैवी वाले बर्तन जो है ना वो इसमें ना रखें। तब से मैंने ना इस तरह से जो नीचे वाली कैबिनेट होती है ना वहाँ रखे हुए हैं और वो पीछे करके रखे होते हैं, क्योंकि मोस्टली घर में ये वाले यूज़ हो ही नहीं रहे होते, वो डिनर सेट अलग है जो हम डेली यूज़ करते हैं। तो बस मैं तसल्ली से बैठ के उसके अंदर से ना वो वाली चीज़ें निकाल रही थी जो ना कभी कभी निकलती हैं जब कोई गेस्ट आते हैं। तो गोश्त में अभी थोड़ा थोड़ा सा पानी था, तो अभी ना यहाँ पे मैं दो टमाटर जो है ना वो बड़े बड़े कट करके इसके अंदर डाल दूँगी। टमाटर भी गल जाएंगे और गोश्त जो है ना वो भी खुश्क हो जाएगा। जैसे ही वो खुश्क होगा ना तो फिर मैं इसके अंदर ऑयल डाल के तो इसको इसी तरह से भून लूँगी। साथ में दूसरे काम भी चल ही रहे थे। एक बड़े से बोल में ना मैंने दही फेंट लिया था। मेरी ना मतलब मेरा जहन था कि मैं टेबल पे ना दो दो जगहों पे चीज़ें रखूँगी ताकि एक दूसरे को पकड़ाने में और इस तरह से ना हो, क्योंकि जब iftar होता है ना तो हर कोई इसी में बिज़ी हो जाता है कि अज़ान होने तक थोड़ा सा कुछ खा लिया जाए, तो बजाय इसके कि चीज़ें इधर से उधर पकड़ाई जाए, दो दो जगह रखी होंगी ना तो इज़ी हो जाएगा फिर। तो बस इसके अंदर मैंने नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और सब्ज़ चटनी जो है ना वो डाल के इस तरह से इसको बंद करके ना तो फ्रिज में रख दूँगी। बस ये रेडी होगी तो फिर एंड टाइम पे भगदड़ नहीं होगी कि अभी चटनी जो है ना वो भी बनाने वाली है। बस उसको फिर अलग अलग दो हिस्सों में ना मैं डिवाइड करके रख लूँगी एंड टाइम पे। बर्तन जो मैंने निकाल के रखे हुए थे ना वो भी मैंने वॉश कर लिए हैं और साथ साथ मैंने ना चाट के लिए सामान भी कट करके रख लिया है। और यहाँ पे गोश्त जो है ना वो भी खुश्क हो चुका हुआ था। ऑयल डाल के मैंने इसको भून लिया है और जब ये बिल्कुल हो गया है ना, मतलब ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है, तो इस स्टेज पे ना मैं इसके अंदर डाल दूँगी अचार मसाला। मैंने सोचा था टू टेबल स्पून डालूँगी, तो बाद में पैकेट में थोड़ा सा रह रहा था, मैंने कहा चलो ये भी डाल ही देती हूँ, अब इतने से को मैंने क्या संभालना है। लेकिन मैं ना बीच में डर रही थी कि ये ना हो बहुत ज़्यादा स्पाइसी सालन बन जाए, क्योंकि साथ में बच्चे भी होंगे, पता नहीं उनसे फिर खाया जाएगा या नहीं। तो खैर बेहतरीन बना था, इसमें ना ज़रा भी वो नहीं था कि तीखापन नहीं था, अच्छा बन गया था। बच्चों को मैंने ना साथ में सिंपल वाला योगर्ट दे दिया था जब खाना खाने लगे थे। तो बस इस स्टेज पे ना मैं इसको इसी तरह से ढक के रख दूँगी। जब iftar टेबल लगेगा ना तो इसको फिर आधा गिलास पानी का डाल के इसको गर्म कर लूँगी, क्योंकि इसके साथ हमने नान सर्व करने थे, तो फिर थोड़ा ग्रेवी वाला सालन जो है ना वो बन जाएगा। तो बस उसके बाद फिर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी और अभी मैं ना यहाँ पे चाट रेडी कर रही हूँ। तो आलू जो है ना वो मैंने उबले हुए डाल दिए इसके अंदर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया, सब्ज़ मिर्च ऐड कर दूँगी इसके अंदर। ये ना रेड बीन्स चाट है, काफ़ी मेरी ना फैमिलीज़ में और फ्रेंड्स में ना काफ़ी फ़ेमस है, मतलब सबको काफ़ी पसंद आती है, तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि चलो ये भी साथ बना लेते हैं। सीड्स मैंने रिमूव कर दिए थे तो टमाटर ऐड कर दिया और अभी इसमें रेड बीन्स मैंने शामिल कर दिए हैं। तो इसको ना थोड़ा पहले ही बना के रखना होता है, मैं आगे चल के बताती हूँ किस वजह से ये इमली का पल्प जो है ना, इमली मैंने भिगो के रखी हुई थी तो अभी इसको छलनी की मदद से छान दूँगी ताकि इसकी गुठलियाँ वगैरह जो है ना या कोई चीज़ इस तरह की इसके अंदर ना जाए। तो इसके बाद इसके अंदर मैं डाल दूँगी ये जो चिक पीस है ना वाइट वाले जो मैंने बॉयल करके रखे थे, रमज़ान प्रिपरेशन में मैंने शेयर किया था आप लोगों के साथ। इस वजह से भी कुछ इसको मैं जल्दी बना के रख रही थी कि चलो जो चीज़ें ऐसे डिफ्रोस्ट होने वाली है ना उसके अंदर ही हो जाएंगी। काला नमक मैंने ऐड कर दिया। इसके ना आम चाट से थोड़े डिफरेंट हैं इंग्रेडिएंट्स, अगर ये सारे डालेंगे ना तो बड़ा कमाल का टेस्ट बनता है। तो चाट मसाला भी ऐड कर दिया मैंने इसके अंदर और एक लेमन जो है ना उसका जूस इसके अंदर डाल दूँगी स्क्वीज़ करके। इसमें ना काला नमक और इमली और ये जो लेमन जूस है ना इसी से ज़्यादा सारा टेस्ट बनता है, इसमें से कोई चीज़ भी मिस नहीं करनी होती। थोड़ा थोड़ा सा इसको तोड़ दूंगी मैं, ये जो थोड़े जमे हुए हैं अभी इसको ना मिक्स करना है। इसके अंदर जो इमली का पानी है ना उसको हमने ना थोड़ा थोड़ा इतना मिक्स करना है कि वो ना थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाए, ताकि ये जो आलू है ना उसमें भी पानी थोड़ा ना ऐसे ऑब्जॉर्व हो जाए आलूओं में भी। तो ये देखिए इसको काफ़ी सारा मिक्स करूँगी। उसके बाद फिर ना मैं क्लिंग रैप लगा के इसको रख दूँगी, लेकिन सर्व करने से पहले फिर एक दफ़ा इसकी ना मिक्सिंग होगी, तो फिर वो सही ना मसाले वाली चाट जो है वो रेडी हो जाएगी। और बाद में लास्ट में मैं इसके ऊपर धनिया भी ऐड करूँगी। तो ये मैं फिर असर की नमाज़ पढ़ने चली गई थी और ये हस्बैंड का काम था कि उनको मैंने कहा था आपने ना फ्रूट चाट बनानी है और अनार भी निकालना है, तो I think अनार निकालना वो भूल गए, तो बाकी चीज़ें उन्होंने कट करके सही से सारी चीज़ें मिक्सिंग कर ली। तो कह रहे चाट रेडी है, इसको रैप करके फ्रिज में रख दो। तो बस असर के बाद फिर आज ना एक घंटा पहले मैंने ये करनी शुरू कर दी थी, फ्राइंग शुरू कर दी थी ताकि ना मैं लेट ना हो जाऊँ, क्योंकि लास्ट ईयर ऐसे हुआ था एंड टाइम पे मेरी फ्राइंग नहीं हुई थी तो बड़ी भगदड़ मची थी। तो इसमें ना फ्राई आइटम्स में आज मैंने हाफ मून निकाले थे और कुछ स्प्रिंग रोल्स थे, कुछ छोटे वाले समोसे थे वो कीमे के हैं, और you know के पकोड़ा <laughs> जो होता है वो तो मस्ट होता ही होता है। मैंने ना साथ साथ दूसरे काम भी चल रहे थे, खजूरें धो के रखी हुई थी तो वो भी मेरे जार्स में ना एक में ख़त्म हो रही थी, तो मैंने कहा वो भी डाल के इसको भी मैंने ऐसे ही ना दो जगहों पे ऐसे अलग अलग से करके रखना था ताकि ना एंड टाइम पे एक दूसरे से <laughs> चीज़ें मांगनी ना पड़े, सबके नज़दीक नज़दीक सारा कुछ हो। तो इनको ऐसे लगा के रख दूँगी। और फिर मुझे याद आया कि आज ना मुझे ये भी लगाना था बखूर, तो उसको भी मैं उठा के ले जाऊंगी, हस्बैंड को कहती हूँ उसको भी लगा के ना कहीं ऊंची जगह रख दे। तो एंड टाइम पे क्या हुआ, मैं फ्राइंग कर रही थी ना तो उसमें से स्प्रिंग रोल जो है ना वो उछल के दोबारा से उसके अंदर गिरा है वो जो होती है कढ़ाई तो उसकी वजह से ना मेरे कपड़ों पे सारे छींटे पड़ गए और ना मुझे दोबारा से कपड़े चेंज करने पड़े। ये मेरी चाट की लास्ट फाइनल लुक, इसके ऊपर ना मैंने धनिया ऐड कर दिया है और थोड़ी सी ना पापड़ी भी ऐड कर दी है। तो ये वाली चीज़ें मैंने उठा के यहाँ पे रख दी हैं ताकि टेबल जो है ना उसको काफ़ी स्पेस मिल जाए। ये मेरे भाई हैं जो लास्ट मोमेंट पे मुझे तंग कर रहे थे कि मेहमान आने वाले हैं और तुम कपड़े पे कपड़े बदल रही है, तुम्हें खैर है। मैंने कहा उसके ऊपर ना ऑयल गिर गया है, इस वजह से फिर मुझे एंड टाइम पे चेंज करने पड़ गए हैं। यहाँ पे iftar हमारी अल्हम्दुलिल्लाह हो गई है, बहुत मज़ा आया सबके साथ iftar करने का और हमें दुआ मांगने का भी मौका मिल गया और जिसको मैं मिस नहीं करना चाह रही थी एंड टाइम पे। तो बस सारे बैठे हुए हैं, फारिग हो गए हैं, गपशप हो रही है और उन्होंने कहा कि खाना अभी नहीं हमने खाना, थोड़ी देर रुक के ना तो फिर खाएंगे, अभी कोई दिल नहीं है। तो बस फिर यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं और ये वाला वही न्यू बॉर्न बेबी है हमारा छोटू सा, जिसको देखने के लिए गए थे हम और मैंने ना आपके साथ वीडियो में भी शेयर किया था। बस खाना फिर हमने बाद में सर्व किया है, मैंने तो कोई इतना ना सैलड का इंतज़ाम भी नहीं किया हुआ था। ये शुक्र है कि घर में क्यूकम्बर पड़े हुए थे, बस जल्दी जल्दी से वो फिर कट करके साथ रख दिए और फिर दोबारा से ना बास्केट में फ्रूट रख दिया थोड़ी ना टेबल पे, फिर दोबारा से रौनक सी हो गई। बच्चों ने तो कुछ भी नहीं खाया, थोड़ा बहुत बस बड़ों ने खाया, वो भी कह रहे थे आइटम्स इतनी ज़्यादा थी कि बिल्कुल भी भूख फील नहीं हो रही, अब आपने खाना बनाया है तो मेरा वतन थोड़ा बहुत खा लेते हैं। तो बस उसके बाद फिर चाय बना रही थी मैं यहाँ पे, चाय पी है सबने और फिर इतने में ना ईशा की अजान हो गई, तो वो लोग कह रहे चले अब हम घर चलते हैं क्योंकि नमाज़ भी पढ़ेंगे और फिर सहरी के लिए उठना होता है, तो इसलिए बेटर है कि जल्दी सो जा सोया जाए। तो बस मैं यहाँ पे चीज़ें वगैरह समेट रही थी और मुझे बड़ी खुशी हो रही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी दावत जो है ना वो बहुत ही कामयाब रही है और चीज़ों को ना ऐसे डिवाइड करके करने से ना बिल्कुल भी थकन का एहसास नहीं हो रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी फ्रेश ही रही हूँ। और यहाँ पे खेल खेल के उछल कूद कर कर के <laughs> रूहान का बुरा हाल था, थकन थी इसको और जिसकी वजह से ना ज़िद्दी भी हो रहा था और रो भी रहा था। होपफुली आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। चैनल पे न्यू है तो subscribe my channel and video अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय।